दोस्तों, बजरी तोतों के केज के अंदर जब हम लोग मटकियाँ लगाते हैं तो हम स्टार्टिंग से लेकर और बाद तक काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक करते चले जाते हैं। जब हम लोग मटकी लगाते हैं उस टाइम पर भी हम कुछ मिस्टेक करते हैं और मटकी लगाने के बाद भी हम कुछ मिस्टेक कर देते हैं, जिसकी वजह से देखने को ये मिलता है कि हमारी जो फीमेल होती है ना तो वो मटकी को सिलेक्ट करती है और ना ही वो मेल को मैटिंग करने देती है। उसकी वजह से दोस्तों हमारे यहाँ पर ब्रीड नहीं हो पाती है। तो आज की वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी मिस्टेक बताऊंगा जो आप स्टार्टिंग से लेकर और काफ़ी बाद तक करते रहते हैं, जिसकी वजह से ब्रीड नहीं होती है। तो आप वीडियो में पांचों पॉइंट को देखें, पांचों मिस्टेक को देखने के बाद आप अपने केज के अंदर उन चीज़ों का सुधार करें। तो देखिएगा अगर आपके बर्ड अभी तक ब्रीड नहीं कर रहे हैं तो वो ब्रीड करना स्टार्ट कर देंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा देखें। और जो भाई हमारे चैनल Pets With Fatima से पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज़ भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, जिससे हम आगे और अच्छी से अच्छी वीडियोस आपके लिए बनाते रहें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं हम लोग स्टार्ट। देखिए दोस्तों, जब हम बजरी तोतों के केज के अंदर मटकी लगाते हैं तो सबसे पहली जो हम लोग मिस्टेक करते हैं वो ये होती है कि हम birds को लेकर आते हैं और उसके साथ हम लोग केज के अंदर मटकी लगा देते हैं। ये बिल्कुल गलत तरीका है दोस्तों। देखिए birds जब नई जगह पर आते हैं तो उन्हें सेट होने के लिए टाइम चाहिए। वो आपके घर पर, आपके माहौल में सेट होने के लिए थोड़ा टाइम लेते हैं। आप उनसे स्टार्टिंग से ही ब्रीड की उम्मीद करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा गलत होगा, क्योंकि बर्ड डिस्टर्ब रहते हैं। दूसरी जगह पर आने के बाद एक दो दिन तक वो दाना भी नहीं खाते हैं। तो आपको करना ये है कि अगर आपके बर्ड एडल्ट हैं तो आपको एक महीने बाद मटकी लगानी है, और अगर आपके birds पट्ठे हैं तो आपको दो महीने बाद मटकी लगानी है। लेकिन अगर किसी भाई से मिस्टेक हो गई है, स्टार्टिंग से ही मटकी लगा दी है, तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताएं। तो उसका सॉल्यूशन ये है दोस्तों कि आपको पंद्रह दिन के लिए मटकी केज के अंदर से बाहर निकाल लेनी है, birds को थोड़ी दिन फ्री रखना है। उसके बाद आपको मटकी की जो, जो जिस जगह पर लोकेशन आपने मटकी की लगा रखी है उसको चेंज करके दूसरी साइड पे मटकी को लगानी है। आप देखिएगा फीमेल मटकी में रिस्पॉन्स करेगी और मटकी को बहुत जल्दी सिलेक्ट करके मैटिंग स्टार्ट हो जाएगी। अब दोस्तों दूसरी मिस्टेक हम लोग करते हैं, काफ़ी भाइयों के मैंने पिक्स देखे हैं, उनके सेटअप के और वीडियोस देखी हैं, उसमें मैंने एक कॉमन मिस्टेक ये देखी कि कुछ भाइयों के केज का साइज़ थोड़ा छोटा होता है, जिसकी वजह से वो लोग जो है मटकी को ज़मीन पर रख देते हैं। देखिए आपने बताइए कि कभी भी आपने ऐसा देखा है कि कोई भी बर्ड जो है ज़मीन पर ब्रीड करते हुए देखा है आपने? देखिए, हमेशा जो बर्ड ब्रीड करते हैं उनके डीएनए में ही होता है कि वो लोग जो है ऊंचाई पर ही अपने घोंसलों को बनाते हैं। आपने कभी भी ये नहीं देखा होगा कि कोई भी बर्ड जो है वो पेड़ के नीचे घोंसला बना रखा है। सभी बर्ड्स जो है ऊंचाई पर घोंसलों को बनाते हैं। तो जब आप मटकी को ज़मीन पर रख देंगे तो फीमेल बिल्कुल भी उसको सिलेक्ट नहीं करेगी, अंडे नहीं देगी, क्योंकि बजीज पैरट या कोई भी बर्ड जो होता है वो ऊंची से ऊंची जगह को सिलेक्ट करता है, जिससे उसको ये लगता है कि उसके अंडे सेफ रहेंगे। तो आप ये गलती ना करा करें। काफ़ी भाई ये करते हैं कि केज में मटकी को ज़मीन पर रख देते हैं। केज में मटकी ज़मीन पर नहीं रखनी है, उसको ऊंची से ऊंची जितना आपका केज है ऊंचाई पर मटकी को लगाना है। जब आप ऊंचाई पर मटकी को लगाएंगे तो फीमेल उसको बहुत जल्दी सिलेक्ट करेगी और फिर आपके यहाँ पर ब्रीड भी होगी। और दोस्तों तीसरी मिस्टेक हम लोग ये करते हैं कि मटकी का जो होल हम लोग रखते हैं वो हम लोग फ्रंट साइड की तरफ रख देते हैं। तो उससे ये लॉस होता है दोस्तों कि फ़ीमेल जब मटकी के अंदर बैठती है तो उसको बाहर का सारा माहौल देखने को मिलता है। तो इस तरह से जब फीमेल मटकी के अंदर जाकर देखती है तो उसे बाहर का दिखता है सब कुछ और रोशनी भी ज़्यादा आती है, तो वो मटकी को सिलेक्ट फिर फीमेल नहीं करती है। कुछ टाइम तक आपने देखा होगा फीमेल मटकी में जाती है, उसके बाद जाना बंद कर देती है। तो उसका रीज़न ये है कि आपने जो मटकी का होल है वो आपने केज के फ्रंट की तरफ लगा दिया, यहाँ यानी कि जिस तरह जिस तरफ से आपका जो गेट है जहाँ से आप दाना पानी देते हैं उस साइड पर मटकी के होल को नहीं रखना है, आपको टेढ़ा लगाना है मटकी को। मैं आपको दिखा देता हूँ अपने केज में मैंने देखिए किस तरह से लगा रखी है। तो देखें इस तरह से आपको मटकी लगानी चाहिए हमेशा। तो इससे होता यह है कि फ़ीमेल को बाहर की रोशनी कम नज़र आती है और हम लोग भी उसको कम नज़र आते हैं, जिसकी वजह से फ़ीमेल को मटकी के अंदर सिक्योर फील होता है, सेफ फील होता है और वो उसको जल्दी सिलेक्ट करके अंडे देती है। तो अगर आपने ये मिस्टेक कर रखी है तो इसको भी आप सुधार करें। और दोस्तों नंबर चार में हम लोग जो गलती करते हैं वो ये करते हैं कि हम लोग जितनी फ़ीमेल होती हैं हमारी, या तो हम उनके बराबर मटकी लगा देते हैं या उससे कम लगाते हैं। तो उससे दोस्तों बहुत नुकसान देखने को मिलता है। फ़ीमेल्स की फ़ाइट स्टार्ट हो जाती है, लड़ाइयाँ होती हैं, मटकी की वजह से अंडे टूट जाते हैं। तो आपको हमेशा ये करना है कि आप जब भी मटकियाँ लगाएंगे तो आप फ़ीमेल को काउंट करें, आपके यहाँ पर कितनी फ़ीमेल हैं, तो उनसे आप ज़्यादा मटकियाँ लगाएं। मान लीजिए अगर आपके पास चार फ़ीमेल हैं तो आपको छः मटकियाँ लगानी होंगी। तो फिर आपको ये सोचना है कि आपका केज छोटा है तो आपने इतने ज़्यादा बर्ड उसमें रखे क्यों हैं, तो आपको केज थोड़ा बड़ा करना होगा ताकि फ़ीमेल से ज़्यादा मटकियाँ लगाएं।
काफ़ी भाई ये गलतियाँ करते हैं कि जो है फ़ीमेल के बराबर या उससे कम मटकी लगा देते हैं और उसकी वजह से जो है कभी फ़ीमेल मटकी सेलेक्ट नहीं कर पाती है, क्योंकि दूसरी फ़ीमेल्स उसको डिस्टर्ब करती हैं और कभी-कभी कोई फ़ीमेल मटकी सेलेक्ट भी करती है तो उसके अंडे वगैरह टूट जाते हैं, फ़ाइट होती है। तो आपको करना यही है कि जितनी आपकी फ़ीमेल है उससे ज़्यादा मटकी लगानी है। अब दोस्तों एक लास्ट मिस्टेक भी हम लोग काफ़ी भाई करते हैं कि हम लोग केज के साइज़ के हिसाब से मटकी नहीं लगाते हैं। देखिए मैंने काफ़ी भाइयों के यहाँ देखा है कि जो है उनका केज छोटा होता है और वो जो है बड़े साइज़ की मटकी उसके अंदर लगा देते हैं। हालांकि मटकी budgies parrot को जो है आपको बड़े साइज़ की लगानी चाहिए तो फीमेल उसको जल्दी सिलेक्ट करती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपका केज छोटा है तो आपने बड़ी मटकी अब केज के अंदर लगा दी है तो वो ही सारी जगह घेर रखा है मटकी ने ही, birds को उड़ने के लिए कोई स्पेस नहीं है और बिल्कुल भी कोई उनको जगह नहीं मिल पा रही है, सारी जगह मटकी नहीं घेर रखी है, तो ये भी गलत तरीका है। अगर आपका केज बड़ा नहीं है तब आपको छोटी ही मटकी लगानी चाहिए। अगर आपका केज बड़ा है तो बिल्कुल बड़ी मटकी लगाइए, बड़ी मटकी अच्छी रहती हैं birds की जो है फ़ीमेल जो है budgies parrot की जल्दी सिलेक्ट करती है उसको और बच्चे भी थोड़ा अच्छे से पल जाते हैं। लेकिन जब आपका केज ही छोटा है तब आपको ये गलती नहीं करनी है, बड़ी मटकी नहीं लगानी है, आपको छोटी मटकी लगानी है जिससे केज के अंदर प्रॉपर स्पेस मिले birds को, वो अच्छे से फ्लाई करें, मूवमेंट कर सकें, मैटिंग वगैरह कर सकें। तो आपको ये गलतियां जो भी भाइयों ने कर रखी हैं उसमें आप सुधार करेंगे तो आप देखिएगा कि आपकी फ़ीमेल मटकी सेलेक्ट करना स्टार्ट करेगी और मैटिंग भी आपके यहाँ पर हो जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। Okay, good bye.